नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है class 9th की इस अगली वीडियो में। आज हम पढ़ने वाले हैं भाई विंड। बड़ा ही शानदार सा चैप्टर है, लिखा है इसको एक साउथ इंडिया के राइटर ने जिनका नाम है Subramanya Bharati. I am not sure कि मेल है या फीमेल है, आप ज़रूर गूगल कर लीजिएगा, ये आपके लिए होमवर्क है एक तरह से। और इसको ट्रांसलेट किया था तमिल टू English में ए के रामानुजन जी ने। तो हम हर पोएम की तरह इस पोएम को भी पढ़ने वाले हैं वर्ड टू वर्ड। तो ये है आपकी बुक बिहाइव और इससे हम पढ़ेंगे इस पोएम को। विंड कहा जाता है, wind come softly, don't break the shutters of the windows, do not scatter the papers, do not throw the books on the shelf. हवा, हवा से बोला गया है, हवा थोड़ा सॉफ्टली आया करो, इतना तेज़ी से मत आया करो, ज़रा आराम से आया करो। तुम विंडो के शटर को मत तोड़ा करो। ये हवा से शिकायत की गई है क्योंकि हवा बड़ी तेज़ आ जाती है कभी-कभी। आपके यहाँ भी होता होगा, खासकर जो ये मौसम होता है ना अप्रैल टू जुलाई वाला, बड़ी तेज़ हवा चलती है, अच्छी खासी खिड़की के शटर टूट जाते हैं, ठीक है जी, हम पढ़ रहे होते हैं, हमारे कागज़ उड़ जाते हैं। तो कहा गया है इस विंडो के शटर्स को मत तोड़ो, अ, जो कागज़ है उसको स्कैटर मत करो, बिखराओ मत, बिखेरो मत। Do not throw throw down the books on the shelf. अच्छी खासी किताबें जो मैंने शेल्फ पे जमाई है उन्हें ख़राब मत करो। There look what you did, you threw them all down, you tore the pages of the books, you brought down rain again. देखो तुमने क्या कर दिया। तो ये आप कह सकते हो पर्सोनिफिकेशन है। हवा से क्या कहा जा रहा है, देखो तुमने क्या कर दिया, तुमने सब नीचे गिरा दी किताबें, तुमने किताबों के सारे पन्ने फाड़ दिए और फिर तुम बारिश ले आए। हवा से तो बारिश आती है, बादल भी आते हैं ना, तो क्या शिकायत की जा रही है, फिर तुम बारिश ले आए। ऐसे मत करो यार। You are clever at poking fun at weaklings. तुम बड़ा कमज़ोरों का मजाक उड़ाने में स्पेशलिस्ट हो ना, तुम्हें बड़ा मज़ा आता है कमज़ोरों का मजाक उड़ाने में, है हवा। Frail crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts. क्या कहा जा रहा है, तुम्हें बड़ा कमज़ोरों का मजाक उड़ाने में मज़ा आता है। तुम जो कमज़ोर कमज़ोर घर है, कमज़ोर दरवाजे, कमज़ोर खिड़कियाँ और कमज़ोर लोग। कमज़ोर, क्रम्बलिंग का मतलब है जो हवा के कारण होता है ना, खड़कता है, टक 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 टक, कांपने लगता है, तुम उन सबका मजाक उड़ाते हो। तुम कमज़ोर घरों को हिलाते हो, कमज़ोर खिड़कियों को हिलाते हो, कमज़ोर दरवाजे कांपने लगते हैं। आप सब भी याद रखना, जब हवा चलती है, जब बारिश होती है, तो दो तरह के रिएक्शन होते हैं। जो मजबूत घर में लोग बैठे हुए हैं वो क्या कहते हैं, अरे वाह मज़ा आ रहा है, है ना। और जो झोपड़ी है वहाँ पे लोग डरे होते हैं। इस पर एक बहुत फेमस लाइन मैंने कभी पढ़ी थी कि सहमी हुई सी है झोपड़ी, सहमी हुई सी है झोपड़ी और महलों की ख्वाहिश है कि बारिश और तेज़ हो। तो महल क्या कहते हैं, पक्के घर वाले, हम लोग और आप क्या कहते हैं, अरे मज़ा आ रहा है, बारिश और तेज़ हो, हवा और चले, मज़ा आएगा। और जो बेचारे झोपड़ी में है, जिनके नल से पानी नहीं आता, जिनकी छत से पानी आता है, जिनको एसी और कूलर से हवा नहीं आती, जिनको छत टूटी होती है और टूटी छत से हवा अंदर आ रही होती है, वो बेचारे सहम जाते हैं, वो डर जाते हैं। जिनके घर में दरवाज़ा मजबूत नहीं होता, वो दरवाज़ा बंद नहीं कर पाते, दरवाज़ा टूट जाता है, छत उखड़ जाती है। ऐसे लोग बेचारे कांप रहे होते हैं, परेशान होते हैं और हवा उनका मजाक उड़ाने लगती है। The wind god winnows and crushes them all. ऐसा लगता है कि ये जो विंड गॉड हैं, जो वायु के देवता हैं, पवन देवता हैं, वो उनको क्रश करना चाहते हैं, वो उनको विनो करते हैं। विनो मतलब क्या होता है, आप सबने देखा होगा, एक इमेज भी यहाँ पे आपको दिख रही होगी अभी, कि जो औरतें हैं वो जब भूसा अलग करना होता है, गेहूं का जो भूसा है, जो कवर है, उसको अलग करना होता है, तो ऐसे गेहूं को या अनाज को छोड़ती हैं, हवा के कारण वो जो अनाज है वो उड़ जाता है, गेहूं रुक जाती है। तो ऐसा लगता है हवा भी ऐसे करना चाहती है, कमज़ोर घरों को उड़ा देती है, मजबूत घरों को छोड़ देती है, क्रश कर देती है, तोड़ के रख देती है। हवा के देवता के लिए कहा गया है ये। He won't do what you tell him, पर क्या होगा ऐसा जो आप कहोगे, क्या वो ऐसा होगा? नहीं, पॉसिबल नहीं है। ज़रूरी है जो हम कहते हैं वो होगा नहीं, तो हमें क्या करना होगा? अब यहाँ हवा का मतलब एक और है, यहाँ हवा का मतलब है ज़िंदगी में आने वाली कठिनाइयाँ, मुसीबतें। जिस तरीके से हवा चलती है और हमको हिला के रख देती है, सेम मुसीबतें लाइफ में, अनसर्टेनिटी, कभी कोई पैंडेमिक आता है, कभी स्ट्राइक्स आती हैं, कभी आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ी बीमारी आती है, कभी कोई और टेंशन आती है, कभी एक्सीडेंट आता है, तमाम चीज़ें होती हैं जो हमारी ज़िंदगी को हिला के रख देती है। और तब भी दो रिएक्शन होते हैं, कुछ निखर जाते हैं, कुछ बिखर जाते हैं। कुछ होते हैं ना जो प्रॉब्लम में कमज़ोर पड़ जाते हैं, टूट से जाते हैं, कुछ और मजबूत हो जाते हैं। तो जिस तरीके से हवा के अलग-अलग असर हैं मजबूत लोगों पे और कमज़ोर लोगों पे, कमज़ोर घर पे और मजबूत घर पे, उसी तरीके से मुसीबतों के साथ भी होता है। तो यहाँ हवा शो कर रही है हमारे नेगेटिव इवेंट्स ऑफ लाइफ, मुसीबतें। तो हम क्या कर सकते हैं? क्या हम जो चाहेंगे वही होगा? हम चाहेंगे हवा ना चले तो क्या नहीं चलेगी? हम चाहेंगे मुसीबत ना आए तो क्या नहीं आएगी? आएगी। हम क्या कर सकते हैं? हम एक काम कर सकते हैं, so come let's bring strong strong homes, let us join the doors firmly, practice to firm the body, make the heart steadfast. हम ये कर सकते हैं, हम अपने घरों को और मजबूत बनाएंगे, हम दरवाज़ों को और अच्छे से लगाएंगे, हम बॉडीज़ को और स्ट्रांग बनाएंगे। क्यों?
सामना करने के लिए। और हम क्या करेंगे, दिल को स्टेडफास्ट बनाएंगे, हम अपना दिल मजबूत करेंगे, हम अपना शरीर मजबूत करेंगे, हम जो भी काम कर रहे हैं उसको इतनी मजबूती से करेंगे कि मुसीबतें आए और मुसीबतें शर्मा जाए और हमारे सपनों को, हमारी जो तैयारी जो हमने की है, हमारे जो एफर्ट्स हमने डाले हैं, उसे बर्बाद न करो। Do this and the wind will be friends with us. ऐसा करो और हवा तुम्हारी दोस्त होगी। यानी मेहनत करो, अगर आप मजबूत रहते हो, इफ़ यू आर स्ट्रांग, सारी मुसीबतें आपकी दोस्त होगी, हालात आपके दोस्त होंगे। स्वामी विवेकानंद जी ने बहुत अच्छी बात कही है, strength is life, weakness is death. अगर आप स्ट्रांग हो, अगर आपके पास ताकत है तो आपके पास ज़िंदगी है, अगर आपके पास कमज़ोरी है तो आपके पास मृत्यु है। तो हमें क्या करना होगा, हमें मजबूत होना होगा और ये हवा, हवा यानी ये हालात हमारे दोस्त बन जाएंगे। इसे दोस्त बनाओ। The wind blows out weak fires, he makes strong fires roar and flourish. जो कमज़ोर आग होती है ना, लाइक दिया, लालटेन, मोमबत्ती, इसको क्या करती है, हवा आके बुझा देती है। लेकिन जो आग स्ट्रांग है उसको क्या करती है, उसको और तेज़ कर देती है। जंगल में आग कैसे लगती है, देखा है कभी? हवा जब चलती है और जंगल में हल्की सी अगर आग लगी है तो उसको वो और प्रचंड कर देती है। नहीं देखा आपने कभी? आपने अगर चूल्हा जलाया हो, आग बुझने वाली है, आप अगर फूंक मारना शुरू करते हो आग बढ़ जाती है, आप हवा करना शुरू करते हो आग बढ़ जाती है। तो कमज़ोर अगर होती है दिए जैसी तो बुझ जाती है, पर अगर अपने आप में वो स्ट्रांग है, अच्छी होल्ड रखती है, तो वो और फ्लरिश होती है। मैंने बताया ना, मुसीबतें आएंगी तो जो कमज़ोर होगा वो बिखर जाएगा, जो मजबूत होगा वो निखर जाएगा। अगर आप स्ट्रांग हो तो हवा आपकी दोस्त है, आपको मजबूत बनाएगी, और अगर आप कमज़ोर हो, अगर आप मजबूत हो तो आपको दोस्त बनाएगी और कमज़ोर हो तोड़ के रख देगी। ही मेक्स स्ट्रॉन्ग, ये हो गया। His friendship is good, we praise him every day. बिल्कुल, हवा की फ्रेंडशिप बहुत अच्छी है, हवा से दोस्ती करना बहुत ज़रूरी है, हवा यानी हालात से दोस्ती करना बहुत ज़रूरी है। We praise him every day, इसीलिए हम हवा की तारीफ़ रोज़ करते हैं। तो ये सिंबल था, हवा एक बहाना है, बात हवा की नहीं हो रही, बात हो रही है हालात की। इसी को तो कहते हैं एक, अ, ब्यूटी ऑफ अ पोएम। तो ये थी हमारी बहुत ही शानदार पोएम, अ, wind by Subramania Bharati. आपके लिए होमवर्क ज़रूर है, पता करो मेल है या फीमेल है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप ज़रूर इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमसे जुड़े रहने के लिए। And finally.